कोलकाता के सरकारी अस्पताल में लेडी डॉक्टर से रेप और मर्डर केस में गिरफ्तार आरोपी संजय रॉय ने कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। पुलिस ने अब तक जो जानकारी दी है उससे यही लगता है कि बिल्कुल हैवान था। उन्होंने बताया कि महिला डॉक्टर को हवस का शिकार बनाने और उसकी जान लेने के बाद रॉय घर गया और वो चैन से सो गया। फिर अगली सुबह उसकी नींद खुली तो सबसे पहले उसने सबूत मिटाने के लिए अपने कपड़े धोए। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि मुजरिम की एक गलती उस पर किस तरीके से भारी पड़ जाती है और संजय रॉय के मामले में भी यही सच साबित हुआ। उसने खून के सारे निशान तो मिटा दिए, लेकिन एक जगह उससे छूट गई और वही उसका काल बन गई। दरअसल पुलिस को उसके जूते पर खून के कुछ निशान मिले, जिसे उसने सबूत के तौर पर सहेज कर रख लिया। संजय कौन है वो आपको ये बताते हैं। दरअसल संजय एक सिविक वॉलंटियर है, जिसे स्थानीय बोली में लोग सिविल पुलिस भी कहते हैं, लेकिन पुलिस ने शनिवार शाम को उसे गिरफ्तार किया। उसकी गिरफ्तारी में एक ब्लूटूथ ईयरफोन भी सबसे बड़ा सबूत बना, जो उसके फोन से तुरंत ही कनेक्ट हो गया। देखिए, पुलिस के मुताबिक उसके फोन से कई अश्लील वीडियोस मिले हैं। कोलकाता की पुलिस के जो कमिश्नर हैं विनीत गोयल, उन्होंने इस बात की जानकारी दी है कि अपराध को अंजाम देने के बाद आरोपी घर चला गया और शुक्रवार सुबह तक सोता रहा। जागने के बाद उसने सबूत नष्ट करने के लिए अपराध के दौरान पहने हुए कपड़ों को धोया। तलाशी के दौरान उसके जूते मिले जिन पर खून के धब्बे थे। और ये पूछे जाने पर कि क्या इस अपराध में कोई और भी शामिल था, जैसा कि कुछ लोग आरोप लगा रहे हैं, उसने कहा अभी तक इसका कोई सबूत नहीं है। साथ ही पुलिस कमिश्नर ने यह भी बताया कि अंतिम पोस्टमार्टम रिपोर्ट का भी इंतजाम किया, इंतजार किया जा रहा है, क्योंकि वो उसकी अपनी जांच के निष्कर्षों से मिलाना चाहते हैं। साथ ही पुलिस कमिश्नर ने यह भी बताया कि पुलिस किसी को छिपाने की कोशिश नहीं कर रही है और जांच पारदर्शी है। उन्होंने बताया कि वो जल्द ही एक टोल फ्री नंबर शुरू करेंगे जिस पर लोग सुझाव या शिकायत दर्ज करा सकेंगे। हालांकि जूनियर डॉक्टर ने ये कहा, जो लोग लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं वहां पर, उनका ये कहना है कि वो तब तक अपना प्रदर्शन जारी रखेंगे जब तक वो पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हो जाते और उनकी सुरक्षा से जो संबंधित मांगे हैं उन पर ध्यान नहीं दिया जाता। हालांकि गोयल के साथ बैठक के बाद जूनियर डॉक्टर्स ने बताया कि सभी इमरजेंसी और नॉन इमरजेंसी सेवाओं में अभी फिलहाल काम बंद रहेगा।